आपके पास में दिया है कि ए इक्वल टू टू है और बी इक्वल टू, यानी कि सॉरी यहाँ पे ए एक सेट है जिसके अंदर दो एलिमेंट है, बी एक सेट है जिसके अंदर दो एलिमेंट्स है। Finding the number of relation from A to B, यानी कि क्या पूछा भाई, number of relation from A to B, ठीक है। अब हमने ये थ्योरी तो पूरी कंप्लीट ही कर चुके थे, यानी कि number of, number of relation from A to B set, ठीक है। अब वही बात आ गई यहाँ पे, तो सॉल्यूशन में क्या करने वाले हम, सॉल्यूशन में आपको देखिएगा कि ए सेट आपके लिए क्या है, वन टू है, और बी सेट आपके लिए देखिएगा कि क्या है, थ्री फोर है, ठीक है। अब इसके देखिएगा कार्टेशियन प्रोडक्ट, यानी कि कार्टेशियन प्रोडक्ट में कितने एलिमेंट है, A set to B set. तो यहाँ से देखिए वन कितने को तीर मारेगा, थ्री को मारेगा, वन फोर को तीर मारेगा, और टू किसको मारेगा, थ्री को, और टू किसको मारेगा, फोर को तीर मारेगा, ठीक है। ये तो इसके अंदर टोटल नंबर इसके कितने हो गए, total number of elements in Cartesian product कितने हो गए भाई, ए क्रॉस बी के अंदर कितने एलिमेंट हो गए, फोर, ठीक है। अब हम क्या करते हैं कि इसके अंदर सबसेट देखते हैं, तो total numbers of subset, total number, total number of subsets in A cross B equal to कितना आएगा भाई, टू टू की पावर फोर, तो ये कितना आ जाएगा यहाँ से सिक्सटीन, ठीक है। सिक्सटीन आते ही अब यहाँ से अपने पास सो, तो total number, total number of relation from A to B क्या होंगे, वो भी यही होंगे, टू की पावर फोर सिक्सटीन, यही होगा।